कल यानी 14 जनवरी को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए मुकाबले में Team India की करारी हार के बाद भारतीय फैंस में काफ़ी आक्रोश है और हो भी क्यों ना। शायद ही किसी ने सोचा होगा कि वेस्टइंडीज, दक्षिण अफ्रीका, बांग्लादेश और श्रीलंका जैसी टीमों को धूल चटाने के बाद ऑस्ट्रेलिया के सामने भारत के धुरंधर ऐसे घुटने टेक देंगे। इस मुकाबले में दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी, सुरेश रैना और युवराज सिंह जैसे धुरंधर बल्लेबाजों की कमी भारत को बहुत खली। अगर भारतीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे शर्मनाक हार कहा जाए तो गलत नहीं होगा। कहीं न कहीं सीनियर खिलाड़ियों को टीम से बाहर करने का ही नतीजा है कि 255 रन बनाने के बावजूद 10 विकेट से करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा। भारत की इस करारी हार के बाद अब विराट Kohli के कप्तानी पर भी सवाल उठ रहे हैं। दरअसल माना जाता है कि विराट के इशारे पर ही कई सीनियर खिलाड़ियों को Team India से बाहर किया गया है। धोनी और सुरेश रैना जैसे दिग्गज बल्लेबाज होते तो भारत की इतनी करारी हार नहीं होती। ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज Aaron Finch और David Warner भारतीय गेंदबाजों को ऐसे खेल रहे थे मानो किसी गली मोहल्ले के गेंदबाज हो। जसप्रीत बुमराह हो या मोहम्मद शमी या फिर शार्दुल ठाकुर, कोई भी गेंदबाज ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों पर लगाम लगाने में कामयाब नहीं हुआ। चाइनामैन कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा को भी David Warner और Aaron Finch ने जमकर धोया। खासतौर पर कुलदीप यादव की ऐसी कुटाई हुई कि मैदान पर ही फूट फूट कर रोने लगे। David Warner और Aaron Finch की जितनी भी तारीफ की जाए कम है। दोनों बल्लेबाजों ने पूरे मैच में बेखौफ अंदाज में बल्लेबाजी की। भारतीय बल्लेबाजों के मुकाबले David Warner और Aaron Finch का स्ट्राइक रेट भी बेहतर रहा। तीन मैचों की ODI सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना चुकी ऑस्ट्रेलियाई टीम ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि आज भी ऑस्ट्रेलिया दुनिया की सबसे बेहतरीन टीम है। इस शर्मनाक हार के बाद भारत के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की तैयारियों को भी बड़ा झटका लगा है। हालांकि वर्ल्ड कप में अभी कुछ महीने का समय बचा है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बेहतरीन प्रदर्शन करना है तो इस हार से सबक लेकर भारत को अपनी कमजोरियों पर काम करना होगा।